Good morning student, myself Raveena Dagar. Today we will continue Hindi chapter number third for class fifth Buddhi ka Saudagar. Name of the chapter Buddhi ka Saudagar. आज हम डिस्कस करेंगे हिंदी का चैप्टर नंबर थर्ड है जो क्लास फिफ्थ के लिए प्रेजेंट किया गया है, प्रस्तुत किया गया है। इसमें इस चैप्टर का नाम है बुद्धि का सौदागर। बुद्धि मतलब ब्रेन और सौदागर मतलब व्यापारी, यानी कि जो बुद्धि का, यानी कि जिसमें ब्रेन का प्रॉपर यूज करता है, एक ऐसा व्यापारी। बात बहुत पुरानी है। मध्य प्रदेश के एक छोटे से गांव में एक निर्धन लड़का रहता था। उसके माता-पिता नहीं थे। गांव में उसके पास आजीविका का कोई साधन नहीं था, परंतु वह बहुत बुद्धिमान था। अपने पिता से उसके, उसने काम की कई बातें सीखी थी। बेटा, इस चैप्टर की स्टार्टिंग होती है मध्य प्रदेश के एक छोटे से गांव में। वहां पर माता-पिता न हो, जिस बच्चे के माता-पिता नहीं होते वो अनाथ कहलाता है। तो एक अनाथ लड़का था और निर्धन मतलब वो बहुत ज़्यादा क्या था, गरीब था। गांव के में उसके पास आजीविका, आजीविका मतलब कमाई, यानी कि काम करने के लिए जिसके द्वारा उसको इनकम मिले, ऐसा कोई साधन मतलब सोर्स यानी कि जरिया नहीं था, यानी कि काम करने के लिए कोई भी जरिया उसके पास नहीं था। लेकिन एक गुण उसके पास था, क्या कि वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, बुद्धिमान था। उसके पिता ने उसको बहुत सारी चीज़ें सिखाई थी जो काम की थी। एक दिन उसके दिमाग में बुद्धि से धन कमाने का विचार आया और उसने शहर जाने की ठान ली। शहर जाकर उसने एक सस्ती सी दुकान किराए पर ली। दुकान के बाहर एक बोर्ड लगाया जिस पर लिखा था, बुद्धि का सौदागर, यहाँ बुद्धि बिकती है। यानी कि उसका ब्रेन, जैसे कि अब मैंने बताया कि वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट था, बुद्धिमान था, तो उसने क्या किया, शहर जाने का निश्चय किया। ठानना मतलब निश्चय करना, दृढ़ निश्चय कि ये काम मुझे करना है। वो शहर चला गया और उसने एक छोटी सी दुकान किराए पर ली और उस दुकान के बाहर, कि जैसे हम बताते हैं कि ये पेंसिल की है, कॉस्मेटिक की है, तो उस दुकान के बाहर क्या लिख दिया, बुद्धि का सौदागर, यहाँ पर बुद्धि मिलती है कि जिसको भी दिमाग चाहिए वो यहाँ पर आए। लड़के की दुकान के पास आकर आसपास कई तरह की दुकानें थी, फल, सब्जियां, कपड़े, जेवर, मेवे, रोजमर्रा की चीज़ों की दुकानें। सारे दुकानदार उस लड़के की खिल्ली उड़ाती, भाई यह दुकान तो बड़े गजब की है, अब तो अकल भी बिकाऊ हो गई है। लड़का उन सब की बातों की कोई परवाह नहीं करता। वह दिन भर आते जाते ग्राहकों को आवाज़ लगाता, आओ आओ बुद्धि ले जाओ, एकदम खरी, सस्ती और उपयोगी, एक दाम सही दाम, आओ भाई साहब ले जाओ। वो क्या किया, यानी कि उसके पास बहुत सारी दुकानें थी, उसने फल, सब्जियों, कपड़े, जेवर, रोज़मर्रा की चीज़ों की दुकानें थी, लेकिन उसने ये दुकानें नहीं की। उसने क्या किया, बुद्धि की दुकानें की। और जो बाकी दुकानदार थे वो उस छोटे से लड़के का मजाक बनाने लगे कि अब तो देखो चीज़ों के साथ साथ जो दिमाग है वो भी बिकने लग गया, चलो भाई तू देखते हैं कि कितना दिमाग तुम बेच लेते हो।
वो आसपास के लोगों को, आते जाते ग्राहकों को, व्यक्तियों को, लड़कों को, लड़कियों को, आदमियों को, औरतों को आवाज़ लगाता कि आओ आओ, बुद्धि यहाँ पर बिकती है, एकदम सस्ती है, टिकाऊ है, यूजफुल है, आकर इस बुद्धि को ले जाओ। काफ़ी दिन बीत गए, Bhudhi ke sodagar की दुकान पर एक भी ग्राहक नहीं आया। वह दुकान बंद करने का सोच ही रहा था कि एक धनी सेठ का मूर्ख लड़का उधर से निकला। उसे समझ नहीं आया कि यह कैसी दुकान है, कोई फल या सब्जी होगी। मेरे पिता मुझसे हमेशा निर्बुद्धि और मूर्ख कहते हैं, पर क्यों न मैं यहाँ से बुद्धि खरीद लूँ। तो ये सोचकर उसने सौदागर से कहा, एक सेर का कितना पैसा लोगे? तभी मतलब एक सेठ का लड़का आता है वहाँ से और कहता है कि वो बहुत ज़्यादा मूर्ख था, उसमें अकल नहीं थी, उसके पिता उसको निर्बुद्धि और मूर्ख कहते रहते थे। तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं यहाँ से बुद्धि खरीद लूँ। तो वो उस दुकानदार से जाकर बोलता है कि एक सेर बुद्धि का क्या दाम है। देखो ये चीज़ कब हुई, जब वो इंसान, जो वो बुद्धिमान इंसान था, वो दुकान बंद करने की सोच रहा था, तभी वो निर्बुद्धि इंसान वहाँ से गुजरा और उसने उससे पूछा कि एक सेर बुद्धि का क्या दाम होगा। मैं बुद्धि तोल कर नहीं, उसकी किस्म से हिसाब बेचता हूँ। मेरे पास तरह तरह की बुद्धि आपको कैसी चाहिए? तो ठीक है, एक पैसे में जिस तरह की बुद्धि आए दे दो। सौदागर ने कागज की एक पर्ची निकाली और सेठ के बेटे को दे दी। उस पर्ची पर लिखा था, जब दो व्यक्ति आपस में झगड़ रहे हों तो खड़े होकर उन्हें देखना मूर्खता है। उसने कहा कि मेरे पास अलग अलग टाइप की बुद्धि है, मैं सेर यानी कि जो मात्रा है उसमें बुद्धि नहीं देता, मैं पैसे के आधार पर देता हूँ। तुम्हें ये बताओ तुम्हें कितने पैसे की और कौन सी बुद्धि चाहिए। तो उस सेठ के लड़के ने कहा कि मुझे एक पैसे की जो भी बुद्धि मिल रही है वो दे दो। सौदागर ने क्या किया, एक पर्ची निकाली और उस सेठ के बेटे को दे दी। उस पर लिखा हुआ था कि जब दो व्यक्ति खड़े खड़े लड़ रहे हो तो हमें खड़े होकर नहीं देखना चाहिए, अगर हम उनको खड़े देख रहे हैं तो वो क्या एक मूर्खता है। सेठ का पुत्र खुशी खुशी घर पहुंचा। अपने पिता को कागज की पर्ची देते हुए बोला, देखिए पिताजी, मैं एक पैसे में अक्ल खरीद लाया हूँ। सेठ ने पर्ची पढ़ी तो तमतमा कर बोले, मूर्ख, एक पैसे में यह क्या लाया है? यह बात तो सभी जानते हैं, तुमने मेरा एक पैसा डुबो दिया। फिर सेठ बाजार गया, उस लड़के को बुरा भला कहते हुए बोला, लोगों को ठगते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? मेरा एक पैसा वापस करो। पैसा क्यों वापस करूं, माल दे दिया, पैसा लिया है। लड़के ने कहा, किसे माल कह रहे हो, हमें नहीं चाहिए तुम्हारा माल, ये लो। कहते हुए सेठ उसकी पर्ची वापस करने लगा। अब सेठ का लड़का तो खुश था, उसने अपने जाके पिता को बताया कि पापा देखो आज मैं बुद्धि लेके आया हूँ, मैंने एक पैसे में अपनी अक्ल खरीदी है। तो सेठ ने उस पर्ची को पढ़ा तो उस पर लिखा हुआ था कि जब दो इंसान झगड़ रहे हो तो खड़े होकर नहीं देखना चाहिए। तो सेठ कहता है कि तुमने मेरा एक रुपया डुबो दिया, ये तो सभी जानते हो, और उस पर बहुत चिल्लाता है। फिर उसके बाद जाकर दुकानदार को पकड़ता है, जो वो सौदागर था उसको, कि ये क्या दिया है, तुम लोगों को ठगते हो, इसमें कौन सी बुद्धि वाली बात है, मेरा एक पैसा जो तुमने मेरे बेटे से लिया था वो मुझे वापस करो। लेकिन जो दुकानदार है, जो बुद्धिमान लड़का था, उसने वापस करने से मना कर दिया कि क्यों वापस करूँ, माल दिया है मैंने, मैंने तुम्हें वो बुद्धि दी है तो मैं वापस क्यों करूँ। तो इस बात पर सेठ बोलता है कि हमें तुम्हारी ऐसी बुद्धि नहीं चाहिए, ये लो अपनी पर्ची और हमारा एक जो रुपया तुमने लिया था वो हमको वापस कर दो। पर्ची नहीं, मेरी सीख वापस करो। अगर पैसा वापस चाहिए तो आपको एक कागज पर लिख कर देना होगा कि आपका बेटा कभी भी मेरी सीख का प्रयोग नहीं करेगा। बात बन गई, दोनों पक्ष मान गए। सेठ ने कागज पर हस्ताक्षर किया और अपना पैसा वापस लेकर प्रसन्न हो गया। अब बुद्धिमान लड़के ने क्या किया कि मुझे पर्ची नहीं, मेरी सीख वापस करो, उस पर साइन करो, लिखो कि आपका बेटा मेरी सीख का कभी भी प्रयोग नहीं करेगा। जब दो इंसान आपस में झगड़ रहे होंगे तो वो खड़ा होकर नहीं देखेगा। तो वो कहता है कि ठीक है, उसने लिख कर दिया कि मेरा बेटा इस सीख का कभी प्रयोग नहीं करेगा और वहां पर नीचे अपने हस्ताक्षर भी कर दिए। दोनों में, दोनों इस बात पर रजामंद हो गए। समय बीतता गया। उत्तर, उस प्रदेश के राजा की दो रानियां थी। एक दिन दोनों रानियों की दासियां बाजार गई, वहां उनका झगड़ा हो गया, बात हाथापाई पर पहुंच गई। वहीं सेठ का लड़का भी खड़ा था, लेकिन वह कारनामे के अनुसार वहां से खिसक नहीं सकता था। सारे लोग चले गए मगर वह अकेला ही खड़ा रह गया। बस फिर क्या था, दोनों दासियों ने उसे अपना गवाह बना लिया। अब एक दिन की बात है कि वहीं पर मार्केट में क्या हुआ, दो दासियां थी जो मार्केट गई हुई थी, वहीं पर बीच बाजार में उनका झगड़ा शुरू हो जाता है। सभी इंसान वहां से चले जाते हैं, लेकिन सेठ का लड़का उस कसम से, उस एग्रीमेंट से जो उन्होंने हस्ताक्षर किए थे उनके पिता ने, उससे बंधा हुआ था, वो वहां से नहीं गया और वहीं पर खड़ा रह के उनको देखता रहा। अंत में क्या हुआ, दोनों दोनों जो दासियां थी, दोनों जो दासियां की रानी थी, उन्होंने उसको अपना गवाह बना लिया। झगड़े की बात राजा रानियों तक पहुंची। दोनों रानियों ने लड़के के लड़के से अपनी अपनी दासी के पक्ष में गवाही देने के लिए कहा। सेठ और उसके बेटे के होश उड़ गए। वे सहायता के लिए बुद्धि के सौदागर के पास पहुंचे और बोले, हमें किसी तरह बचा लो। उन्होंने क्या किया, जब दोनों रानियां उस सेठ के लड़के के पीछे पड़ी कि तुम्हें हमारे ही पक्ष में गवाही देनी है, तो दोनों को क्या याद आया, वो बुद्धि का सौदागर, वो लड़का याद आया और दोनों उसके पास जाकर पहुंचे और बोले, हमें किसी ना किसी तरह से बचा लो, लेकिन मैं पाँच सौ रुपये लूँगा। ठीक है, ये लो पाँच सौ रुपये। लेकिन जो बुद्धि का सौदागर है उसने भी इस बात का फ़ायदा उठाया और बोला कि अब मुझे पाँच सौ रुपये चाहिए, पाँच सौ रुपये लेने के बाद ही मैं इसे ठीक करूँगा। देखो, जब गवाही देने के लिए बुलाया जाए तो पागल की तरह व्यवहार करना। बुद्धि के सौदागर ने उपाय बताया, सेठ के बेटे ने वही किया। राजा ने उसे पागल समझकर महल से बाहर निकाल दिया।
सेठ के बेटे को क्या कहने के लिए बोला कि जब तुम्हें गवाही के लिए यानी कि पेशी के लिए बुलाया जाए तो वहाँ जाकर बेवकूफ़ों की तरह व्यवहार करना, अजीब अजीब हरकतें करना। उसने वैसा ही जाके किया और राजा ने उसको पागल समझकर महल से बाहर निकाल दिया। इसी तरह की एक दो घटनाएँ और हुई। बुद्धि के सौदागर की बातें राजा के कानों में भी पड़ी। राजा ने उसे बुलवाया और पूछा, सुना है तुम बुद्धि बेचते हो, क्या तुम्हारे पास बेचने के लिए बुद्धि है? जी हजूर, आपके काम की तो बहुत है, लेकिन एक लाख रुपए। तुम्हें एक लाख रुपए ही दिए जाएँगे। सौदागर ने एक पर्ची राजा को दे दी। पर्ची पर कुछ लिखा था। राजा ने पढ़ा, किसी भी कार्य को करने से पहले विचार कर लेना चाहिए। बुद्धि के सौदागर की ये बातें सुनकर राजा के कानों में पड़ी। राजा ने उसको अपने महल में बुलाया कि क्या तुम बुद्धि बेचते हो, क्या तुम बता सकते हो तुम्हारे पास बुद्धि है भी या नहीं? तो वो कहता है कि हाँ मालिक, मेरे पास तो बहुत बुद्धि है और आपके काम के लिए तो बहुत सारी है। तो उन्होंने फिर से क्या किया, लेकिन उसने कहा कि मेरी आपको सलाह देने के लिए एक लाख रुपए दूँगा। तो उसने कहा ठीक है, एक लाख रुपए तुम्हें दिए जाएँगे, तुम पहले ये बताओ तुम्हारे पास बुद्धि है कहाँ। उसने राजा को भी वही सेम चीज़ की एक पर्ची निकाली और उसको थमा दी। राजा ने उस पर्ची को पढ़ा तो लिखा था, किसी भी काम को करने से पहले सोच विचार करना चाहिए। राजा को यह बहुत पसंद आई। उसने अपने तकी तकिए के खिलाफ गिलाफ पर, पर्दों पर, अपने कक्ष की दीवारों पर, अपने बर्तनों पर इस वाक्य को लिखवा दिया, जिससे वह इस बात में बहुमूल्य बात को कभी न भूल पाए और कोई भी इसे न भूल सके। यानी कि राजा को उसकी ये बात बहुत पसंद आई और उसने क्या किया, हर जगह कपड़े, किस किचन, हर बर्तन पर, हर जगह दीवारों पर, पर्दों पर, हर जगह ये बात लिखवा दी, ताकि ना तो राजा इस बात को भूल पाए और ना ही कोई और वहाँ महल में काम करने वाला व्यक्ति इस बात को भूल पाए, क्योंकि एक ये बहुमूल्य बात है कि जब भी हम कोई काम करें उस पर सोच विचार हमें करना चाहिए। एक बार राजा बहुत बीमार पड़ गया। राजा के मंत्री ने वैद्य के साथ मिलकर षड्यंत्र रचा और राजा की दवा में विष मिला दिया। दवा का प्याला राजा ने अभी मुँह के पास रखा ही था कि उस पर लिखे शब्दों की उस पर नजर पड़ी। कुछ भी करने से पहले खूब सोच लेना चाहिए। राजा ने प्याला नीचे रखा और दवा को देखकर सोच में डूब गया कि पीऊं या नहीं। वैद्य और मंत्री को लगा कि उनका भांडा फूट गया। वे दोनों राजा से क्षमा मांगने लगे, महाराज हमें क्षमा कर दीजिए, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई। एक बार की बात है कि राजा क्या एक <clears throat> बीमार हो गया बहुत ज्यादा। वैद्य जो थे, जो उनको देखने के लिए आते थे और जो उनके सलाहकार, जो उनके मंत्री थे, उन्होंने एक सोचा समझी साजिश बनाई कि वैद्य की जो राजा की दवा है उसमें जहर मिला दिया जाए, ताकि जो सारा राजा का राज्य है वो उस मंत्री के हाथ में और वैद्य के हाथ में चला जाए।
तो राजा ने देखा कि जैसे ही वो कटोरी मुँह के पास लेने, लेकर गया तो उस कटोरी पर लिखा गया था, कोई भी काम करने से पहले सोच समझना ज़रूर चाहिए। तो वो उस प्याले को देखकर सोचने लगा कि इसको पीऊं या ना पीऊं। तभी वो दोनों, क्योंकि उन दोनों ने गलती की गई थी, उसमें विष मिला गया था, वो इतनी ही बात से घबरा गए। उनको लगा कि राजा को इसमें पता चल गया कि हम दोनों ने इसमें जहर मिलाया और वो वहीं पर बिना किसी दिक्कत के वहाँ पर राजा से क्षमा मांग लेने लगे कि राजा को पूरी बात पता भी नहीं थी, फिर भी वो गलती कर रखे थे, इसलिए उन्होंने क्षमा मांगी कि हमसे भूल हो गई। राजा ने सिपाहियों को बुलवाकर दोनों को कारागार में डलवा दिया। बुद्धि के सौदागर को उन्होंने अपना मंत्री बनाया और इनाम में खूब सारा धन दिया। इस बात से क्या हुआ, जब उनको कारागार में डलवा दिया तो उनको बुद्धि के सौदागर की याद आई कि अगर वो ना होता तो आज मैं भी जीवित नहीं होता, ये लोग तो मुझे मारने का प्लान बना रहे थे। ये था आपका चैप्टर बुद्धि का सौदागर। ठीक है, अब इस चैप्टर के वर्ड में शब्दार्थ है बेटा आजीविका। आजीविका का मतलब है कमाई, साधन, साधन का मतलब जरिया, ठाटना, ठानना मतलब निश्चय करना, सौदागर मतलब व्यापारी, उपयोगी काम की कोई भी वस्तु हो सकती है, निर्बुद्धि बिना बुद्धि के जिसमें बुद्धि ना हो, तमतमा कर क्रोध में आकर, षड्यंत्र मतलब साजिश। अब आता है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, मौखिक प्रश्न जो है सोच समझकर बताइए, निर्धन लड़के ने किस चीज की दुकान खोली थी? फर्स्ट क्वेश्चन बेटा, निर्धन लड़के ने किस चीज की दुकान खोली? उसने किस चीज की दुकान खोली थी? बुद्धि की। नेक्स्ट है, निर्धन लड़के ने दुकान कहाँ खोली? उसने दुकान कहाँ पे खोली थी? शहर में खोली थी। निर्धन लड़के ने राजा को क्या बुद्धि बेची? उसने क्या बताया था राजा को कि कार्य करने से पहले हमें विचार करना चाहिए। नेक्स्ट है, निर्धन लड़के की बात राजा के काम कैसे आई? जब मंत्री ने उसके खिलाफ क्या लिखा था, क्या रचा था? षड्यंत्र रचा, उस बात के कारण राजा के सामने उस लड़के की बात सिद्ध हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। बुद्धिमान लड़का किस गाँव में रहता था? तो क्या आएगा, बुद्धिमान लड़का किस गाँव में रहता था? बुद्धिमान लड़का मध्य प्रदेश में रहता था, तो फर्स्ट में आ जाएगा मध्य प्रदेश पर क्या हो जाएगा, टिक हो जाएगा। नेक्स्ट है सेकंड पार्ट, बुद्धिमान लड़के ने कहाँ जाकर दुकान खोली? तो बुद्धिमान लड़के ने कहाँ जाकर दुकान खोली? शहर, तो इसमें आ जाएगा शहर। नेक्स्ट, राजा ने बुद्धिमान बुद्धि के सौदागर को कौन सा पद दिया? तो उसने राजवैद्य, सेनापति या मंत्री, कौन सा पद दिया? उस बुद्धि के सौदागर को अपना मंत्री बना लिया, तो उसे कौन सा पद मिला? मंत्री का पद मिला।
क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा उच्चारण। तो फ़र्स्ट है निर्धन, सेकंड है बुद्धिमान, थर्ड है अद्भुत, फोर्थ है काउंटर, फिफ्थ है सब्ज़ियाँ, सिक्स्थ है ग्राहकों, सेवंथ है निर्बुद्धि, एट्थ है षड्यंत्र, नाइन्थ है भांडा। उसके बाद है लिखित प्रश्न। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। निर्धन लड़के ने शहर जाना जाना क्यों ठान लिया? अब निर्धन जो लड़का था, गरीब लड़का था, उसने शहर जाना क्यों ठान लिया? इस क्वेश्चन का आंसर लिखना है। फ़र्स्ट क्वेश्चन है बेटा, निर्धन लड़के ने शहर जाना क्यों ठाना? कि निर्धन लड़का जो था, गरीब लड़का, उसने शहर जाने की क्यों ठानी? तो इसका उत्तर है, गाँव में उसके पास आजीविका, कमाई का कोई भी साधन नहीं था जहाँ जिससे वो पैसे कमा सके, इसलिए धन कमाने की इच्छा से उसने शहर जाने का निश्चय क्या था, कर लिया। सेकंड क्वेश्चन है, सेठ के बेटे ने क्या सोचकर बुद्धि खरीदी? कि सेठ का जो लड़का था उसको निर्बुद्धि बोलते थे सभी, तो उसने क्या सोचा होगा बुद्धि खरीदते समय? सेठ के बेटे ने सोचा कि अगर वह बुद्धि खरीद लेगा तो कोई भी उसको मूर्ख नहीं कहेगा, उसका मजाक नहीं बनाएगा और उसके पिताजी उससे बहुत ज़्यादा खुश हो जाएँगे, इसलिए उसने बुद्धि खरीदने की सोची। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड है, सेठ का बेटा झगड़े वाली जगह से क्यों नहीं जा सका? क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि उसके पिता ने सौदागर की सलाह न मानने पर हस्ताक्षर किए थे, क्योंकि जो पर्ची उन्होंने उसके बेटे को दी थी उसमें लिखा हुआ था कि कभी भी जब दो व्यक्तियों का झगड़ा हो तो वहां पर नहीं ठहरना चाहिए, लेकिन उसके पिता ने इस बात को मानने से मना कर दिया था कि मेरा बेटा कभी भी ये बात तुम्हारी नहीं अपनाएगा, कभी भी तुम्हारी सीख को प्रयोग में नहीं लाएगा, इसलिए उस हस्ताक्षर और उस प्रतिज्ञा के कारण सेठ का बेटा वहां से नहीं जा सका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड, सही शब्द में रिक्त स्थान में से रिक्त स्थान भरिए। निर्धन लड़के ने डैश लड़के के डैश नहीं थे, निर्धन लड़के के डैश नहीं थे, क्या नहीं थे? नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, सही शब्द से रिक्त स्थान भरिए। निर्धन लड़के के डैश नहीं थे, तो निर्धन लड़के के क्या नहीं थे? माता पिता नहीं थे। सेकंड है, एक दिन उसके दिमाग में डैश का विचार आया, तो एक दिन उसके दिमाग में किस चीज का विचार आया? धन कमाने का विचार आया। सेठ ने कागज पर डैश किए, सेठ ने के कागज पर क्या किए? हस्ताक्षर किए। नेक्स्ट में आ जाएगा, एक दिन दोनों रानियों की डैश बाजार गई, तो दोनों रानियों की क्या दासियां जो थी काम करने वाली वो बाजार गई। नेक्स्ट है, राजा ने उसे डैश समझकर महल से बाहर निकाल दिया, क्या समझकर? पागल समझकर महल से बाहर निकाल दिया। प्रश्न नंबर थर्ड है, सही कथन पर सही तथा गलत कथन पर गलत का चिन्ह लगाइए।
फ़र्स्ट है, सेठ के लड़के ने बाज़ार से सेब खरीदे तो नहीं, क्या खरीदी थी उसने बाज़ार से? बुद्धि खरीदी, तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजा की तीन रानियाँ थी, ये भी गलत है, राजा की केवल दो रानियाँ थी। नेक्स्ट, लड़के के माता पिता नहीं थे, ये क्या है? सही है, लड़का अनाथ था, उसके माता पिता नहीं थे। नेक्स्ट, लड़के की दुकान के आसपास कई तरह की दुकानें थी, ये भी क्या है? सही है, फल सब्जियों आदि कपड़ों की, जूतों की, इस तरह की दुकानें उसके आसपास थी। नेक्स्ट, राजा के लड़के को अपना मंत्री बना लिया, राजा ने जो लड़का था निर्धन उसको अपना मंत्री बना लिया, ये भी क्या है? सही है, ये भी राइट आ जाएगा। अब है व्याकरण बोध, प्रश्न नंबर फोर्थ, विलोम शब्द दिखिए। तो निर्बुद्धि, सस्ती, बुद्धिमान, होश, उपयोगी, परवाह, तो इनके हमें क्या बताने हैं? अपोजिट वर्ड, विलोम शब्द बता। हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ कहता है कि विलोम शब्द लिखिए। निर्बुद्धि का आ जाएगा बेटा बुद्धिमान, सस्ती का आ जाएगा महँगी, फिर बुद्धिमान का आ जाएगा विलोम निर्बुद्धि, होश का आ जाएगा बेहोश, उपयोगी का आ जाएगा अनुपयोगी, परवाह का आ जाएगा लापरवाह, जिसको किसी की फिक्र ना हो, बुद्धिमान मतलब इंटेलिजेंट, महँगी मतलब कॉस्टली, निर्बुद्धि मतलब मूर्ख, बोर्डम, बेहोश मतलब जिसको किसी चीज़ का होश ना रहे, अनुपयोगी जो किसी योग्य ना हो, जो किसी यूज में ना लाई जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मान तथा ता प्रत्यय लगाकर नए शब्द बनाइए। तो फर्स्ट बनाया हुआ बुद्धिमान, तो सेकंड बन जाएगा शक्ति प्लस मान शक्तिमान, अप प्लस मान अपमान, फिर ता प्रत्यय से बनाया हुआ है निर्धनता, निर्धन प्लस ता निर्धनता, तो शम प्लस ता क्षमता, एबिलिटी। नेक्स्ट एक प्लस ता एकता यानी कि यूनिटी। तो ये कुछ शब्द थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स था हमारा, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए, यानी कि एक शब्द बताना है हमें इन वाक्यों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, एक शब्द बताना था जो सबके सबको प्रिय हो, यानी कि जो सबको पसंद हो उसके लिए यूज हो जाएगा सर्वप्रिय। जिसके पास धन ना हो, जिस जो गरीब हो या जिसके पास धन ना हो, पैसे ना हो, उसको बोलेंगे निर्धन। नेक्स्ट, जिसके मन में कपट न हो, यानी कि जिसके मन में कोई भी कपट ना हो कि किसी के साथ कुछ गलत करे, छल करे, इस तरह की चीजें ना हो, उसको बोलेंगे निष्कपट। नेक्स्ट, जो दूर की सोचता है, यानी कि जो अभी प्रेजेंट में रह के बहुत आगे तक की प्लानिंग कर रखी हो, फ्यूचर तक की सोचता हो, तो उसको बोलेंगे दूरदर्शी। नेक्स्ट, जिसकी बुद्धि तेज हो, यानी कि जो बुद्धि से, ब्रेन से, जिसका माइंड क्या हो, शार्प हो, तो उसको बोलेंगे बुद्धिमान मतलब इंटेलिजेंट। यहीं पर आपका ये चैप्टर नंबर थर्ड बिल्कुल कंप्लीट फिनिश हुआ विद क्वेश्चन आंसर, शब्दार्थ एंड समरी, सारांश के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.